दिल्ली में आज दोस्तों बहुत ठंड है, एक डिग्री के आसपास टेम्परेचर है। आप सभी को दिल्ली की सर्दी मुबारक हो मेरी तरफ से। लेकिन Income Tax वालों ने बड़ी ज़बरदस्त सर्कुलर निकाला है जिससे हर आदमी को लाखों रुपए का फायदा होने वाला है। तो वीडियो को आखिर तक जो देखिएगा और पर्सनल रिक्वेस्ट है सबको शेयर कीजिएगा, लोगों को पता नहीं है और प्रॉपर्टी खरीदने बेचने वालों का बड़ा फायदा होने वाला है इस सर्कुलर से। पहले पीछे की थोड़ी हिस्ट्री बता दूं कि सर्कुलर ये आया क्यों है जिससे हमें लाखों का फायदा होने वाला है। फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस का एग्जांपल लिया है मैंने, जिसे हम असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस भी कह रहे हैं, और ये पीरियड आता है एक अप्रैल बीस से इकतीस मार्च इक्कीस तक। ये तीनों सेम ही है। लोगों को कंफ्यूजन होती है कि फाइनेंशियल ईयर क्या है, असेसमेंट ईयर क्या है, इसलिए मैंने तीनों लिख दिए, सेम है। आपने अगर इस बीच में कोई प्रॉपर्टी सोल्ड करी होगी तो आप एग्जम्पशन लेते हैं Section 54 में, 54 B, 54 F, 54 E C, 54 G B, कई सारे Section है जिसमें आप फर्दर Investment करते हैं, प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्शन करवाते हैं या बॉन्ड लेते हैं या Capital Gain अकाउंट खोलते हैं, जिसकी लास्ट डेट इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस थी इस फाइनेंशियल ईयर की, या I T R भरोगे उससे पहले, यानी कि किसी ने अगर पहले I T R भर दी होगी तो उससे पहले उसको Investment करना था, Capital Gain अकाउंट खोलना था या प्रॉपर्टी परचेज करनी थी, जो भी लेना था। लेकिन क्या आ गया, कोविड भैया आ गए, लोग Investment कर नहीं पाए। कई सारे मेरे पास भी कॉल आए थे कि सर कोविड था, हम नहीं कर पाए, क्या करें क्या नहीं करें। तो मैंने उनका Tax जमा कराया, कुछ केसेस हैं वो मेरे से दोबारा कॉन्टैक्ट कर लें, अब उनको रिफंड मिलेगा क्योंकि एग्जम्पशन आ गई उन लोगों के लिए। अब सरकार ने क्या कहा, कोविड था यार Investment नहीं कर पाए, तो पहले एक सर्कुलर निकाला पुराना वाला, उसके बारे में बताता हूँ। पुराना सर्कुलर क्या कह रहा था, सर्कुलर नंबर बारह दो हज़ार इक्कीस में आया था पच्चीस छः इक्कीस को कि भैया जिसकी Due Date एक अप्रैल इक्कीस से उनतीस सितंबर इक्कीस तक आ रही है, यानी कि इस बीच में Investment जिसका Due Date थी वो तीस सितंबर तक कर सकता है इक्कीस तक, यानी कि जो डेट इकतीस जुलाई है सरकार ने उसे बढ़ा के तीस सितंबर इक्कीस कर दिया था। तो अगर आपने इकतीस जुलाई के बाद Investment करी है इकतीस सितंबर तक, तीस सितंबर इक्कीस तक, तो उसको Benefit पहले मिल जाएगा। अच्छा हुआ क्या, एक लहर और आ गई, लोग Investment नहीं कर पाए, कई लोगों की डेथ हो गई, उनके लीगल हेयर नहीं कर पाए। सरकार ने 6 जनवरी को जागी, 6 जनवरी तेईस को सर्कुलर नंबर एक पहला सर्कुलर निकाला सीबीडीटी ने। ओरिजिनल कॉपी लिंक में है, डाउनलोड कर सकते हैं आप, स्क्रीन पे भी आपको मैं अभी दिखा दूंगा। सरकार ने बोला एक अप्रैल 21 से लेके, पहले भी अप्रैल 21 था, वहां पे था उनतीस सितंबर, सरकार ने उसको 28 फरवरी 2022 तक बढ़ा दिया। सरकार ने बोला जिसकी भी Due Date इसके बीच में आ रही है और वो कंप्लायंस नहीं कर पाया, आईटीआर की Due Date निकलेगी, कुछ भी निकल गई है, अब वो अपना Capital Gain अकाउंट खोल सकता है, प्रॉपर्टी को परचेज कर सकता है, कंस्ट्रक्शन करवा सकता है, बॉन्ड ले सकता है। जो एग्जम्पशन 54 से लेकर 54 जीबी में उसको पहले मिलनी थी, अब 31 मार्च 2023 तक ले सकता है, यानी कि अभी जो 23 आने वाला मार्च उसके अंदर एग्जम्पशन ले सकता है वो। तो ये इसलिए कह रहा हूँ सबको शेयर कीजिएगा, कई लोगों को पता नहीं है। अब आपको प्रैक्टिकली क्या करना है, हर वीडियो में Expert CA Sachin की एडवाइस जरूर होती है। मैं हमेशा कहता हूँ ये सिंगल चैनल है जहाँ पर हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के प्रैक्टिकल सोल्यूशन देते हैं। अब कई लोगों ने टैक्स जमा करा दिए हैं आईटीआर के अंदर, भाई वो Investment नहीं ले पाए। मेरे से भी पूछा उन्होंने कि भैया Investment नहीं कर पाया। मैं क्या टैक्स जमा होगा यार, सरकार इन चीज़ों को मानती नहीं है। आप कहोगे यार मैं भूल गया, कोविड था, जब तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा, कोई सर्कुलर नहीं आएगा, मैं अपनी तरफ से कैसे कह दूँ यार आपको Benefit मिल जाएगा। मैंने कई लोगों के टैक्स भी जमा करा दिए हैं। अब उसने क्या करना है, उसने सर्कुलर यूज़ करना है। सर्कुलर यूज़ करने का मतलब क्या है, 31 मार्च 2023 तक Investment कर दे या capital gain अकाउंट खोल दे या जो कंडीशन है उनको फुलफिल कर दे 31 मार्च 23 तक। फाइल कर दे रेक्टिफिकेशन, क्योंकि वो टैक्स जमा करा चुका है तो रेक्टिफिकेशन फाइल करेगा अंडर Section 54 के अंदर। अगर उसकी रेक्टिफिकेशन रिजेक्ट हो गई है तो फिर वो अपील फाइल कर देगा और अपना रिफंड ले लेगा। देखो अगर पचास हज़ार का रिफंड है, 1 लाख का रिफंड है, 2 लाख का, 3 लाख का, 4 लाख का है, तो मेरे हिसाब से ये करना चाहिए। अच्छा, जिन्होंने आईटीआर फाइल नहीं करी है, और भी माशाल्लाह आदमी लोग हैं दुनिया में, कई उन्होंने आईटीआर फाइल नहीं करी है कि भाई हम तो ले ही नहीं रहे, हमने तो टैक्स जमा करना पड़ेगा। कई लोगों ने मेरे से बात करी, मैं कहा 4 लाख का टैक्स बनेगा जी, वो कह रहा है मैं आईटीआर फाइल नहीं कर रहा है, पैसे नहीं मेरे पास, गलती उसकी भी नहीं है, पैसे ही नहीं उसके पास, क्या करे। सर्कुलर का यूज़ कर ले अब, यानी कि Investment कर दे 31 मार्च में और आईटीआर you को फाइल कर ले, यानी कि अपडेटेड रिटर्न को फाइल कर ले। थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, प्रोफेशनल सर्विस जरूर यूज़ करें सर्कुलर को लेके, क्योंकि केस टू केस डिफरेंट करता है। आपका केस क्या है, कंडीशंस क्या है, क्या आप इस सर्कुलर के अंदर आ रहे हो या नहीं आ रहे हो, आपके फैक्ट जो हैं इस सर्कुलर से मैच हो रहे हैं या नहीं, उसी बेसिस पे Investment कीजिए और इस सर्कुलर का भरपूर लाभ लीजिए। है ना मज़ेदार बिग अनाउंसमेंट Income Tax के द्वारा। फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो कैसे लगी जरूर बताइएगा। और सिंगल चैनल है प्रैक्टिकल प्रॉब्लम का प्रैक्टिकल सोल्यूशन, कोई आपको कुछ पूछना है कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। एडवाइस चाहिए, मेरे से डिस्कशन करना है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी मेरी है ही, आप अपनी क्वेरी ईमेल आईडी पे ड्रॉप कर सकते हैं या जो फ़ोन नंबर मैं दे रहा हूँ उस पर कॉल करके डायरेक्ट मेरे से बात कर सकते हैं कि आपको इसमें कितना Benefit मिलेगा, रिफंड कैसे मिलेगा, रेक्टिफिकेशन कैसे फाइल होगी, सब चीज़ों का जवाब आप डायरेक्टली मेरे से बात करके ले सकते हैं। और दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं कह रहा हूँ कि नया सर्कुलर है, लोगों को पता नहीं है, तो जितना हो सके इसको शेयर कीजिएगा अपने सर्कल में, व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक पे, जहाँ जहाँ हो सके लोगों को बताइएगा कि इससे कितना Benefit हो रहा है। जल्द मिलूंगा एक वीडियो के साथ, तब तक नमस्कार।